हेलो बच्चों, बच्चों आज हम करेंगे 2D geometric transformation के अंदर कॉन्सेप्ट है हमारे पास rotation. Translation हमने डिस्कस कर लिया, तो जिसने वो वीडियो ना देखी प्लीज देख लीजिएगा। अब बात आती है Rotation की, तो किसी ऑब्जेक्ट को कैसे हमें रोटेट करना है उसको समझते हैं। देखो क्या कहता है कॉन्सेप्ट कि repositioning an object along a circular path in X Y plane. Rotation में क्या होगा कि किसी ऑब्जेक्ट को रिपोजिशन करना है, बट कैसे, एक सर्कुलर पाथ में इन एक्स वाई प्लेन। अब Translation को थोड़ा सा याद करो, वहां पे भी हम रिपोजिशन ही कर रहे थे, बट एक स्ट्रेट पाथ पे एक लाइन खींच के, बट यहाँ पे क्या करना है, एक सर्कुलर पाथ पे। कैसे, देखो ये एक ऑब्जेक्ट है मेरे पास, एक पॉइंट है पी जिसके कोऑर्डिनेट क्या है एक्स वाई। ये कहता है कि इसको उठा के आपको कहां पे लेके जाना, रोटेट करना है पी डैश पे, यानी कि इसके कोऑर्डिनेट क्या है X dash and Y dash. तो कहता है कैसे कि आपको इसको देखो, ये आपको ओरिजिन पे, ठीक है, ओरिजिन पे उंगली रखो और ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे, इसको आप रोटेट करना है, यूं घुमाना है और यहाँ पे लेके आना है। तो ये क्या हो जाएगा, एक सर्कुलर पाथ बनेगा, बनेगा ना बिल्कुल। आप इसको ऐसे घुमाओगे किसी चीज को, तो इस सर्कुलर पाथ के बेस पे हमें इसे रोटेट करना है। तो यहाँ पे क्या कॉन्सेप्ट है कि we specify a rotation angle, this is theta. तो जब मैंने इसको यहां से रखा और इसको कितना लेके गया हूं मैं रोटेट करके, ये थीटा एंगल ना, तो ये थीटा एंगल के बेस पे हमें इसको रोटेट करना है and the position of the point about which the objects to be rotated, तो उस पोजीशन से इसको रोटेट करना है। अब इतना तो मुझे समझ में आ गया, अब थोड़ी सी इसको समझते हैं कि ये चीज निकालेंगे कैसे। तो ये कहते हैं इस कॉन्सेप्ट के अंदर देखो क्या करना है कि पहले जो मेरा एक्स वाई coordinate सिस्टम है, यहां से इसका जो एंगल बन रहा है वो कितना ले रहा है मैंने, फाई, ये थीटा ये फाई, ठीक है जी। और जो ये जो डिस्टेंस मैंने लिया है, ये मान लो ये पॉइंट का ओरिजिन से डिस्टेंस है आर, क्योंकि जब आप इसको रोटेट करोगे ऐसे तो पूरा रोटेट करोगे तो एक सर्कल बन जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, एक रेडियस कहलाएगा। और रेडियस क्या होता है, कांस्टेंट डिस्टेंस होता है सर्कल के जो भी सर्कमफेरेंस पे पॉइंट्स होते हैं और जो हमारा ओरिजिन होता है उस पर, या जिसे हम सेंटर कहते हैं। अब समझो, देखो R is the constant distance of point from origin, तो ये कांस्टेंट पॉइंट रहेगा, यहाँ का भी आर रहेगा, यहाँ का भी आर रहेगा, ठीक है जी। अब इसके अंदर कहानी क्या है, by using the trigonometric equation, इन सबको लेके मैं क्या कर रहा हूँ, ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन या जो हमारे पोलर coordinate सिस्टम होता है गाइस, जिसने वो ना की हो, मैंने फर्स्ट यूनिट में करवाया था, वहां से उसका आइडिया ले लो। तो हमारे जो ओरिजिनल कोऑर्डिनेट होंगे पी एक्स वाई, जिसको हम कह रहे हैं, इन पोलर coordinate सिस्टम के बेस पे क्या होंगे, एक्स कोऑर्डिनेट होगा मेरा आर कोस फाई, ठीक है जी, ये क्या होगा आर कोस फाई, और वाई क्या होगा आर साइन फाई। ये निकला क्या है, पहले छोटा सा आइडिया दे देता हूं ताकि आपका जो डाउट है वो क्लियर हो जाए। जल्दी से करेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिक अप्लाई करनी और कुछ नहीं करना, सिंपल। ये देखो ये एंगल है, अब इसके ऊपर कोस फाई लगाओगे तो कोस फाई क्या होता है आपका, बेस अपॉन में हाइपोटेन्यूज, बेस एक्स आ गया, ये हाइपोटेन्यूज आर आ गया, तो आप इसको लगाओगे Cos phi which is equal to क्या जाएगा, बेस क्या है बच्चों मेरे पास एक्स और ये है आर, तो एक्स की वैल्यू निकालनी है तो क्या हो जाएगा, आर उधर जाएगा तो आर कोस फाई, ठीक है। इसी, इसी तरीके से वाई की वैल्यू निकालनी है तो वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये वाली, तो ये हमें निकालना है तो वो भी निकल जाएगा, उसमें हम साइन को यूज करेंगे, साइन फाई निकालेंगे, ठीक है। इस तरीके से करना है, आइडिया दे दिया मैंने। एक्स की value r cos phi, y की value sine r sine phi, ये दो इक्वेशन आ गई मेरे पहला जो एंगल रोटेट हुआ होता है पहली पोजीशन से उससे। अब बात आती है दूसरा जो मेरे को नया एंगल निकालना है, सॉरी नया पॉइंट निकालना है, x x dash and y dash को, वो कैसे निकालेंगे। तो ये क्या कहता है, सिंपल वही चीज है, आपको वही ट्रिग्नोमेट्री अप्लाई करनी है इसके अंदर। देखो ये ऐसे ले जाओ और ये ऐसे, ये डिस्टेंस क्या होगा y और ये डिस्टेंस क्या होगा x होगा ना इसमें, तो सेम वही है आपको लगाना है कि r sine phi. देखो आपको पहले क्या निकालना है, x डैश निकालना है, सेम वही लगाएंगे बेस अपॉन में हाइपोटेन्यूज, तो x अपॉन में r मिलेगा, x डैश अपॉन में r मिलेगा आपको, ठीक है। तो एंगल कितना है आपको यहाँ पे कोस फाई नहीं लगेगा, यहाँ पे एंगल देखो पूरा कितना कवर हो रहा है, ये फाई और ये थीटा दोनों का addition r cos phi and theta, जैसे यहाँ पे निकला इसमें ये दोनों एंगल ऐड हो जाएंगे क्योंकि ये पूरा रोटेट कर रहा हूं मैं, यहां से ले रहा हूं ना उसको पूरा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे कोस फाई प्लस में थीटा क्या होता है हमारे पास कि cos theta cos phi, sorry cos phi cos theta minus में साइन फाई साइन थीटा, ये फॉर्मूला होता है हमारे पास। तो आर से मल्टीप्लाई होंगे तो ये निकल आएगा कि r cos phi cos theta minus में r sine phi sine theta. मेरे पास एक्स, एक्स डैश का कोऑर्डिनेट आ गया, ठीक है जी। ऐसे मैं वाई का निकालूंगा तो वाई में क्या हो जाएगा, आर साइन फाई प्लस में थीटा आ जाएगा, दो एंगल ऐड हो जाएंगे। तो सेम वही है, r sine phi sine theta plus में फाई ले लो, जैसे मर्जी कर लो, बात एक ही है। तो ए प्लस बी, जैसे हम sine A plus B angle पढ़ते तो वही करना ना हमें, तो r cos phi sine theta plus में r sine phi cos theta, उल्टा हो जाता है इसमें एंगल, बस बाकी सेम रहता है, प्लस में रहता है ये, इसमें माइनस में रहता है। ये दो इक्वेशन आ गई, ये एक इक्वेशन, ये एक इक्वेशन। अब इसमें हम क्या करेंगे, देखो आर कोस फाई, ठीक है, इसके अंदर आर कोस फाई है, r sine phi, r sine phi है, इसमें भी है, तो हम क्या करेंगे दोनों को सब्स्टिट्यूट करेंगे, यहाँ पे सब्स्टिट्यूटिंग करेंगे इस इक्वेशन को सेकंड के अंदर। तो मेरे पास क्या मिलेगा, एक्स डैश में आ जाओ, एक्स कोस थीटा, आर का कोस फाई क्या बन जाएगा, एक्स बन जाएगा, एक्स आ गया ना इधर, और बाकी क्या बचा कोस थीटा माइनस में y sine theta, r sine phi देखो वाई है, सब्स्टिट्यूट किया, ऐसे वाई डैश में एक्स साइन थीटा प्लस में वाई कोस थीटा, ये मेरे क्या हो जाएंगे कोऑर्डिनेट आ जाएंगे x, x dash and y dash, ठीक है, ये मेरे पास आ गया। अब इसको हमें मैट्रिक्स में कन्वर्ट करना, तो मैट्रिक्स आनी चाहिए हमें, तो इसको हम कैसे करेंगे, जैसे हमने लास्ट टाइम किया था, तो नए कोऑर्डिनेट क्या है मेरे पास x dash and y dash, ठीक है, इक्वल टू क्या होंगे एक्स वाई मल्टीप्लाई आई है साथ में, मल्टीप्लाई कर रहे हैं हम इसको, कोस थीटा, देखो cos theta minus sine theta, ये ऐसे आएंगे, और ये है sine theta and cos theta, ठीक है। तो ये पी डैश मेरा क्या हो जाएगा, नए कोऑर्डिनेट, ये पुराने कोऑर्डिनेट, आर क्या मेरी Rotation मैट्रिक्स है कि मैं इसको Rotation जो एंगल और फॉर्म में किया है वो क्या है, तो ये ये होती है, ठीक है, जिसको मैं ऐसे लिखूंगा P dash equal to P dot R, यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन चलेगी, वहां पे एडिशन था, यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन, क्लियर होगी। अब देखो यहाँ पे दो पॉइंट बड़े ध्यान से समझने वाले हैं, क्या कहता है कि positive value of this is theta, positive value of theta जो हमने रोटेट किया है शोज एंटी क्लॉकवाइज Rotation, मतलब आप एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर रहे हो, आप अगर ऐसे कर रहे हो पॉजिटिव ले इस तरफ से जा रहे हो, थीटा की वैल्यू पॉजिटिव है मतलब ये एंटी क्लॉकवाइज है, उल्टी चल रही है, ठीक है जी। और अगर नेगेटिव वैल्यू है तो हम क्या कहेंगे, वो क्लॉकवाइज है। अगर आपका एंगल यहाँ पे आप यहाँ पे थे और आपको यहाँ पे करना तो आप इसको ऐसे लेके जाओगे क्लॉकवाइज तो आपको एंगल नेगेटिव लेना पड़ेगा, क्लियर हो गया। तो यहाँ पे जब क्लॉकवाइज होगा तो उसकी हमें मैट्रिक्स कैसे चेंज करनी पड़ेगी भाई, जहाँ पे एंगल थीटा पॉजिटिव था वहां पे इसको माइनस में कर लेंगे इस Rotation के अंदर, ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस, तो देखो क्या मिलेगा, cos minus theta equal to cos theta होता है, cos theta minus equal to cos theta होता है, आ गया। साइन माइनस थीटा क्या होता है, माइनस साइन थीटा हो जाता है, वो माइनस बाहर आ जाता है तो ये माइनस कर देते हैं, ठीक है। तो सेम यहाँ पे क्या होगा, माइनस साइन माइनस थीटा क्या होगा, इसका माइनस बाहर आएगा तो ये प्लस हो जाएगा, और ये कोस माइनस थीटा सेम रहता है, दोनों एंगल माइनस और पॉजिटिव एक ही रहते हैं, क्लियर हो गया। तो मेरे पास ये Rotation मैट्रिक्स है किसके लिए, जब मेरा क्लॉकवाइज हो, और ये मैट्रिक्स किसके लिए, सिर्फ ये वाली, ये जब मेरा एंटी क्लॉकवाइज हो, ठीक है। तो इसको यूज करके अब हम क्या करेंगे, एक Numerical करेंगे जहां पे हमें क्या करना है, एक ऑब्जेक्ट लेंगे, एक पॉइंट लेंगे, उसको रोटेट करना, कुछ एंगल हमें बताया जाएगा कितने एंगल से आपको उसको रोटेट करना है, उसको रोटेट करके उसका आंसर निकालेंगे, ठीक है गाइस। तो मिलते हैं अगली वीडियो में जहाँ पे हम इसका Numerical करेंगे। तो गाइस अगली वीडियो मत देखना मत भूलना, क्योंकि अगली वीडियो में पूरा थोड़ा कॉन्सेप्ट जितना भी है ना थोड़ा सा अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। Thank you.